वालों को। जी हाँ दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने जा रहे हैं कि जो कि प्रीवियस ईयर्स में बार बार पूछा गया था इस प्रकार का क्वेश्चन। तो इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहे और नए है तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। इसका यार पैसा नहीं लगता है क्या आप लोग भी, इससे केवल मेरा मोटिवेट होता है। जी हाँ दोस्तों, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, छोड़िए वो वो सब झमेला। तो आइए देखते हैं क्या है क्वेश्चन। जीएसटी का पूरा अर्थ क्या होता है? जी हाँ दोस्तों, जीएसटी का पूरा अर्थ क्या होता है? देखिए, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ठीक है, जी माने गुड्स, ठीक, एस माने सर्विस और टैक्स माने टैक्स। ये एंड जो है ना, ये एंड, ये जो घलुआ जिसे कहते हैं, ये या अगुआ जिसे मान लीजिए, ये अगुआ जैसा ऐड हो गया है एंड, तो होगा जीएसटी का पूरा नाम गुड्स एंड सर्विस टैक्स। शायद आप समझ गए होंगे। ये देखिए, पत्तियों में मौजूदा हरा रंग किस नाम से जाना जाता है? अरे भाई, जो पत्ती हरा रंग की होती है सभी लोग जानते हैं, लेकिन इसमें जो ये हरा रंग होता है ये किस नाम से जाना जाता है? जो हरा रंग होता है, आप लोग कहेंगे हरा रंग हरा रंग से नहीं, ये क्लोरोफिल के कारण होता है, ठीक है, क्लोरोफिल के कारण पत्तियों में मौजूदा हरा रंग होता है। जी हाँ दोस्तों, देखिए ऐसे करके पढ़ा रहे हैं ना, बता रहे हैं तो आपको एकदम दिमाग में कंठस्थ हो जाएगा, ठीक है। तो कहीं भी आएगा पत्तियों में मौजूदा हरा रंग किस नाम से जाना जाता है? क्लोरोफिल के कारण, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे खाली स्थान है, यहाँ पे भरना है कि एक पक्षी है जो शांति का प्रतीक है। अरे भाई, शांति का प्रतीक कौन पक्षी है? आप लोग कहेंगे सभी पक्षी चाहे चोई आय मैं करते रहते हैं, लेकिन नहीं, ऐसा पक्षी भी होता है जो कि शांति का प्रतीक होता है। तो कौन होता है? कबूतर। देखिए ऐसे आप देखिए कबूतर, ठीक है, यानी कि क से ही स्टार्ट होता है, हम लोग की पढ़ाई ही यहीं से होते हैं, क से कबूतर, यानी कि कबूतर जैसे ही आएगा आप लोग जान जाएंगे कि ये शांति का प्रतीक है, ठीक है। <clears throat> देखिए ये सब केवल हम एक आपको बता रहे हैं कि हाँ, आप कहेंगे कि उस चैनल पर वीडियो देख रहे थे ना, तो ये ऐसा बोल रहा था, तो इसका यही हो जाएगा, ठीक है। ये कोई ट्रिक व्रिक नहीं है, ये अपना दिमाग है, ठीक है। ये देखो आर्किटेक्चर, जी हाँ दोस्तों, आर्किटेक्चर की जोड़ने की तकनीक पिएट्रा ड्यूरा निम्नलिखित में से किस स्मारक में पाई जाती है? स्मारक माने क्या होता है भाई? भवन होता है, ठीक है। या यादगार का भी जो घर होता है ना, वो स्मारक ही कहते हैं। किला नहीं, किला को भी कहा जाता है रेयर केस में, लेकिन स्मारक वो नहीं होता है। तो देखिए आर्किटेक्चर की जड़ने की तकनीक पिएट्रा ड्यूरा निम्नलिखित में से किस स्मारक में पाई जाती है? तो किस स्मारक में पाई जाती है? तो ताजमहल में। जी हाँ दोस्तों, ये सफ़ेद संगमरमर से बना हुआ है, ठीक है। और इसको किसने बनवाया था? शाहजहाँ ने बनवाया था। जी हाँ दोस्तों, शाहजहाँ ने बनवाया था, अपने <clears throat> ये बेगम मुमताज़ की याद में बनाया था। और ये कहाँ पे है? आगरा में है। जी हाँ दोस्तों, ताजमहल आगरा में है। अगला देखिए, नमक का रासायनिक नाम। जी हाँ दोस्तों, जो हम लोग खाते हैं ना, नमक का रासायनिक नाम, तो इसी का पूछ रहे हैं। तो देखिए सभी लोग जानते हैं कि सोडियम, सोडियम होता है नमक में, तो एन ए सी एल होता है। तो एन ए से सोडियम, सी एल से क्लोराइड, ठीक है। तो एन ए सी एल यानी कि सोडियम क्लोराइड, नमक रासायनिक नाम सोडियम क्लोराइड, ठीक है।
ये देखिए, लावड़ी कौन से राज्य का लोक नृत्य है? लावड़ी, जो लावड़ी है महाराष्ट्र का लोक नृत्य है, ठीक है। देखिए महाराष्ट्र यानी कि ऐसा राष्ट्र जो महान है। देखिए ये बना बताने का मतलब ये नहीं है कि दूसरा राज्य महान नहीं है, लेकिन ये हम आपको एक बता रहे हैं, तरीका बता रहे हैं। महाराष्ट्र यानी कि महान राष्ट्र है, यही महान राष्ट्र में ही लावड़ी लोक नृत्य होता है, ठीक है। लावड़ी जो लोक नृत्य होता है महाराष्ट्र में ही होता है, ठीक है। लाव, ठीक है, लावड़ी मतलब लाओ, क्या लाओ? तो महान राष्ट्र लाओ, ठीक है। तो महान राष्ट्र में ला दो भाई क्या, तो लोक नृत्य, तो कौन भाई लोक नृत्य है? तो लावड़ी, ठीक है। अगला पुस्तक इंडिया 2020, देखिए इंडिया 2020 के नाम से ये मत जानिए कि 2020 का है, ये किताबिये का नाम रख दिया है। तो पुस्तक जो है इंडिया 2020 किसके द्वारा लिखी गई थी जी? तो देखिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, इसे ही मिसाइल मैन कहते हैं दोस्तों, आ गया यही मिसाइल मैन कहते हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को, ठीक है। अगला देखिए, इंग्लिश चैनल तैर कर पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? जी इंग्लिश चैनल एक जो है सीमा रेखा है, मान लेते हैं सीमा रेखा, तो उसको तैर के इधर से इधर जाने वाली कौन सी भारतीय महिला थी? और देखिए भारतीय नहीं, भारतीय में महिला कौन सी थी? तो ये थी आरती शाह। जी हाँ दोस्तों, ये जब इंग्लिश चैनल तैर कर पार की होगी तो आई होगी, तो इसको आरती उतारा गया होगा कि हाँ ये बहादुरी का काम किया है, तो वहीं से याद कर सकते हैं कि आरती शाह जो है इंग्लिश चैनल तैर कर पार करने वाली भारतीय महिला थी। अगला देखिए, नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में से निकलती है, में से निकलती है, अच्छा बीच में भरना है। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में से किस में से निकलती है? तो ये अमरकंटक, अमरकंटक, जी हाँ दोस्तों नर्मदा, नर्मदा, देखिए नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में, तो नर और मादा कहीं ना कहीं दोनों ज्वाइंट है। आप और आप लोग जानते हैं कि नर और मादा एक ही साथ का रूप लिए थे हमारे शिव भोले शंकर जी ने, तो यही इसे अमरनाथ के विनाश जाना जाता है, तो उसी से हम लोग तुलना कर देंगे कि नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है, ठीक है। भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है, भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है मतलब कि जो भारत का जो अर्थव्यवस्था है इसका पहला पायदान क्या है? तो यह है कृषि। सभी लोग जानते हैं कृषि होगा नहीं तो आप लोग खाएंगे कहाँ से, ठीक है, तो कृषि होगा। देखिए बैस्टिल जेल पर जनता के हमले कौन सी घटना को जन्म दिया? बैस्टिल जेल पर जनता के हमले कौन सी घटना को जन्म दिया? तो किस घटना को? फ्रांस की क्रांति। बैस्टिल जेल, जी हाँ दोस्तों, वो बैस्टिल जेल पर जो जनता जिनने जो हमले किया था क्रांतिकारियों को छुड़ाने के लिए, तो उस किस वो किस घटना का जन्म दे दिया? तो फ्रांस की क्रांति हो गई। लो ना, अगर आप भी जाएंगे तो कहीं पे किसी को तोड़ेंगे फोड़ेंगे, ऐसा मत करना दोस्तों, फंस जाएंगे आप। तोड़ेंगे फोड़ेंगे तो आप भाई क्रांतिकारी हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन देखिए ये याद करने के लिए कि बैस्टिल जेल, बैस्टिल जेल पे फ्रांस की क्रांति हो गई।
अगला, डीएनए का पूर्ण रूप क्या है? देखिए आप लोग बहुत बार सुने होंगे डीएनए टेस्ट, डीएनए ये वो, तो यही भाई जो डीएनए होता है इसका पूर्ण रूप क्या है? तो डी से हो जाएगा डीऑक्सी राइबो, ठीक है, डी से डीऑक्सी राइबो, एन से न्यूक्लिक, ए से एसिड। वाह, डीएनए में एसिड यानी कि अम्ल होता है, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है, ठीक है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन से स्थल पर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक हुई? निम्नलिखित में से माने कि चारों जो ऑप्शनवा है इसमें से कौन से स्थल पर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक हुई? तो कहाँ पर हुई? नागपुर में। जी हाँ दोस्तों, 1920 में नागपुर में हुई, ठीक है। देखिए 1920 भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना बैठक तो कई जगह हुई, लेकिन 1920 20 अंत में 20 आ रहा है, 19 में ही हुआ था, लेकिन कोई 20 में, कोई किसी में, कोई किसी में 20, 29, ऐसे 31 कुछ होगा वगैरह वगैरह। देखिए इसमें 20 आ रहा है, ठीक है, तो 20 किस में होता है? नाग में होता है, तो नाग का मतलब नागपुर, ठीक है। 1920 यानी कि नागपुर में हुआ था, ठीक है, तो 20 का मतलब नागपुर, तो नाग में 20 होता है, तो ये इससे नागपुर, तो 1920 में नागपुर में होता क्या हुआ था? कांग्रेस की बैठक हुई थी। अगला, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन है? मानव शरीर में जो होता है ना सबसे लंबा हड्डी कौन है? तो फीमर है। ये कहाँ पे होती है? तो ये जांघ में होती है, ठीक है, जांघ में होती है फीमर, ठीक है। देखिए ये नॉमिनल जीडीपी के आधार पर भारत 2018 में विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। साथियों देखिए ये आएगा नहीं, इस पर डिस्कशन करने की कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आएगा नहीं, ये 2018 में करंट में पूछ दिया गया था। ये देखिए श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त होता है? श्रीलंका, जी हाँ दोस्तों, यहीं पे राम जी की पत्नी को रावण ने हर कर ले गया था, श्रीलंका, ठीक है। तो ये 2009 में, ठीक है, श्रीलंका में गृह युद्ध माने कि आपस में युद्ध हो गया था, तो कब हुआ था? 2009 में, ठीक। ये देखिए निम्न में से कौन सा अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा नहीं? अंतःस्रावी मतलब कि अंदर से जो स्रावित होता है वो तंत्र का हिस्सा नहीं, तो लार, लार जो होता है अंदर से नहीं होता है, वो मुंह में ही बन जाता है, ठीक है, और सभी अंदर से होता है, तो ये अंतःस्रावी का हिस्सा नहीं, ये बहिःस्रावी का हिस्सा है लार। ये देखिए भारत देश का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो गोवा। गोवा जो है भारत देश का सबसे छोटा राज्य है, ठीक है, गोवा। ये भाई छोटा में लिखा भी गया है, गोवा सब छोटा कोई नाम बताइए, दो ये अक्षर का नाम है, सबसे छोटा राज्य हो गया गोवा, माने गो माने जा, फिर बुला रहा है कि आ, ये कौन सा भाई नाम हुआ? तो यही छोटा राज्य है गोवा। ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो यह है पीवी सिंधु। पीवी सिंधु ओलंपिक में रजत पदक, रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो पीवी सिंधु, ठीक। अगला देखिए, जीन जैक्स एक प्रसिद्ध था, क्या था? चिंतक। ये तो भाई नंबर जान जा रहा है, जीन जैक्स चिंतक था, बाप रे कितना महान चिंतक था, किसका चिंतक था भाई पता नहीं।
ये देखिए, भारतीय जनतंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यह है कि लोगों को तीर्थ यात्रा के लिए कर भुगतान का आदेश देता है। जी हाँ दोस्तों, ये थोड़ा अच्छा भी है, किसी किसी के लिए, सभी के लिए नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, अरे सॉरी दोस्त, देखिए इस पर सस्पिशन हो रहा था लेकिन ये नहीं है। ये तीसरा नंबर है कि लोगों को अपने प्रतिनिधियों को चुनने की अनुमति देता है। जी हाँ दोस्तों, देखिए जनतंत्र का यही मतलब होता है, या गणतंत्र का मतलब होता है, गणतंत्र या जनतंत्र कहीं ना कहीं ये सेम है, सिनोनिम्स यानी परिभाषी है। मतलब लोग अपना प्रतिनिधि अपने चुन सकते हैं, ठीक है, लोग अपना प्रतिनिधि अपने चुन सकते हैं। जैसे कि भाई देखते हैं पहले माँ बाप शादी करते थे लोगों को, लेकिन अब लड़का लड़की अपने से ही चुन करके शादी कर रहे हैं। खैर वो छोड़िए, मतलब एक बात कर रहा है, लोगों को अपने प्रतिनिधियों को अपने ही चुनने का मतलब अपना आदमी भाई अपना चुनो, कोई दूसरा उस पर जिम्मा नहीं लगा। तो यही है भारत के जनतंत्र के संदर्भ में, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो लोगों को अपने प्रतिनिधियों को चुनने का अनुमति देता है, ठीक है। अब देखिए, तो इसी प्रकार दोस्तों अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस करना दोस्तों। तो फिर मिलेंगे आगे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।